स्वागत है आप सबका हमारी YouTube channel BR Cinepics में और delhi mumbai expressway के वीडियोज की श्रृंखला में आज हम आपको बताने वाले हैं bandikui to Jaipur जो नया Six Lane Highway निकाला जाएगा और delhi mumbai expressway से वो कनेक्ट होने वाला है bandikui के द्वारापुरा गांव में। तो आइए बात करते हैं कि उसका मुआवजा कितना मिलेगा और काम कब शुरू होने वाला है। तो bandikui to Jaipur जो नया Six Lane Highway बनेगा, इसका निर्माण कार्य नवंबर महीने से शुरू हो जाएगा, नवंबर 2021 से, और दीपावली के बाद इसका जो निर्माण कार्य है वो बता रहे हैं शुरू होना। और इसका जो मुआवजा है वो 418 करोड़ रुपए बांटा जाएगा, यानी जो किसानों को मुआवजा मिलने वाला है वो 418 करोड़ रुपए किसानों को बांटा जाएगा ज़मीन के बदले में। इसके अलावा जो डीएलसी रेट है वो साढ़े तीन या चार गुना मिलेगी, यानी डीएलसी का जो साढ़े तीन या चार गुना जो मुआवजा है वो किसानों को दिया जाएगा, ऐसा नियमों में प्रावधान है। तो साढ़े तीन या चार गुना किसानों को जो मुआवजा है वो मिल जाएगा डीएलसी का। और 418 करोड़ रुपए है वो मुआवजे के रूप में बांटे जाएंगे। हम आपको बता दें कि bandikui to Jaipur जो नया Six Lane Highway बनाया जाएगा, इसकी जो कुल लागत है वो 1400 करोड़ रुपए है और सड़सठ किलोमीटर के दायरे में इस नए Six Lane Highway का निर्माण किया जाएगा। तीन जगह इसके टोल प्लाजा बनेंगे और वहाँ से जो वाहन है वो आसानी से चढ़ और उतर सकेंगे। तीन जगह पहला जो बनेगा जहाँ से कि delhi mumbai expressway से कनेक्ट होने वाला है bandikui के द्वारापुरा गांव में, वहाँ पर इसका पहला टोल प्लाजा बनाया जाएगा और यहाँ से वाहन है जो चढ़ और उतर सकेंगे। दूसरा जो बनाया जाएगा वो खुरी खुर्द नामक स्थान पर बनाया जाएगा, नेशनल जो हाईवे 11 वहाँ पर। और तीसरा जो टोल प्लाजा बनेगा वो बनेगा बगराना में रिंग रोड के पास। तो इस प्रकार इसका जो टोल प्लाजा है वो बनाए जाएंगे और वहाँ से वाहन चढ़ और उतर सकेंगे और एक नया Six Lane Highway bandikui to Jaipur निर्मित हो जाएगा। तो अब तक हमने आपको बताया कि जो ड्रोन से है इसका सर्वे करा लिया गया है और भूमि जो चिन्हीकरण है वो भी शुरू हो चुका है लगभग एक महीने पहले। तो बहुत जल्द इसका निर्माण कार्य अब शुरू होने वाला है, नवंबर 2021 से अधिकारी इसको बता रहे हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका बहुत-बहुत शुक्रिया।